Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे 7 September के इम्पॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। इस वीडियो का जो PDF है फ्रेंड्स आप लोगों को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट करते हैं मोटिवेशन कोट से। समय और शिक्षा का सही उपयोग ही व्यक्ति को सफल बना देता है। तो कहते हैं ना कि अपने समय का सही उपयोग करना चाहिए, क्योंकि एक बार आपका समय निकल जाएगा आप उसे वापस नहीं ला सकते। और अपनी शिक्षा का भी सही उपयोग करें ताकि आप अपनी लाइफ में जो है अपनी जो भी आपकी ज़िंदगी है उसमें आप सफल रहें, एक सफल इंसान बन सकें। इसलिए समय और शिक्षा का सही उपयोग करें। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन देखिए, which is the first solar city of the country. देश का पहला सोलर या पहला सौर शहर कौन सा है? तो जो कंट्री का पहली कंट्री की जो पहली सोलर सिटी है वो है सांची। और सांची सिटी कहाँ पे है, कौन से स्टेट में है, याद रखेंगे लोकेटेड है ये मध्य प्रदेश में। इसे इनॉग्रेट किया है मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का जो एक लक्ष्य है, एक टारगेट है to develop a solar city in every state of the country. तो इन्होंने 2070 तक देश के हर राज्य में एक सोलर सिटी विकसित करने का लक्ष्य रखा है। तो पूछ सकते हैं कि जो टारगेट है ये कब तक का रखा गया है, 2070 का। तो इसी टारगेट को लेके जो देश की पहली सोलर सिटी बनी है वो कौन सा शहर है, सांची शहर। फर्स्ट इंडिया से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं, इससे फ्रेंड्स हमारा देखिए अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। इंडिया की पहली पॉट टैक्सी सर्विस ये कहाँ स्टार्ट हुई, उत्तर प्रदेश में। International multi modal logistic park ये कहाँ पे ओपन हुआ, असम के जोगीघोपा में। सबसे पहले कौन सा स्टेट था जिसने बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड की शुरुआत की थी, वो था उत्तर प्रदेश। फर्स्ट स्टेट जिसने स्टार्ट किया था, जिसने अडॉप्ट किया था जल बजट यानी वाटर बजट अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा है, केरल। इंडिया की पहली अंडर वाटर रोड टनल कहाँ पे बनाई गई, मुंबई में। इंडिया की पहली ग्रीन एविएशन फ्यूल प्रोडक्शन किया गया पानीपत में। Solar energy powered tourist boat, ये पहली ऐसी टूरिस्ट बोट है जो पूरी तरीके से सोलर एनर्जी से पावर्ड है। इसका नाम है सूर्यांशु। कहाँ पे स्टार्ट किया गया है इसे, केरल स्टेट में। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है which ministries have launched a 3 year partnership with Meta. और ये पार्टनरशिप का जो टाइटल है वो है education to entrepreneurship, empowering a generation of students, educators and entrepreneurs. 3 साल की जो पार्टनरशिप है मेटा कंपनी के साथ में किस मिनिस्ट्री ने की है अभी, तो ये पार्टनरशिप की है ministry of education and ministry of skill development and entrepreneurship. इन्होंने जो है अभी मेटा कंपनी के साथ में 3 साल की पार्टनरशिप की है।
इस पार्टनरशिप के तहत अगले 3 सालों में 5 लाख जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको मेटा के द्वारा डिजिटल मार्केटिंग जो स्किल है वो एक्सेस कर सकते हैं। उनको देखिए डिजिटल मार्केटिंग की चीज़ें सिखाई जाएंगी जो 5 लाख एंटरप्रेन्योर्स हैं इस पार्टनरशिप के तहत। तो सिंपल याद रखिएगा, पार्टनरशिप किसके साथ में हुई है, मेटा कंपनी के साथ। ये भी पूछ सकते हैं ना किसके साथ पार्टनरशिप करी है, कितने साल के लिए हुई है पार्टनरशिप, 3 साल के लिए। Next question, which IIT researchers have developed a novel cold plasma detergent in environment, जिसको शॉर्ट में कहा है कोड। तो ये जो कोड डिवाइस है ये भी किस IIT के रिसर्चर्स ने डेवलप की है और ये है किस लिए डेवलप की गई है कि जो इंडोर एयर क्वालिटी है उसकी एक तरीके से उसकी क्वालिटी अच्छी के लिए, अच्छी इंडोर वायु गुणवत्ता के लिए जो है इस उपकरण को विकसित किया है किसने, IIT Jodhpur के साइंटिस्ट ने जो है इस डिवाइस को विकसित किया है। जो कोड डिवाइस है ये लेस पावर कंज्यूम करता है, यानी बिजली की खपत, कम बिजली की खपत करता है। बैक्टीरिया जो मोल्ड्स हैं, फफूंद है और वायरस, उसको ये डीएक्टिवेट कर देता है, निष्क्रिय कर देता है। इसके अलावा धूल या जो डस्ट और पॉलन है उसको ये कैप्चर कर सकता है और ये जो ऑडोर्स, जो गंध होती है ना, अजीब सी जो स्मेल आ जाती है, उसको ये रिमूव भी कर सकता है। तो काफ़ी अच्छी डिवाइस है जो कि इंडोर यूज़ होगी, आप इसको घर के अंदर यूज़ कर सकते हैं एक अच्छी एयर क्वालिटी के लिए। और इसे डेवलप किया है, याद रखें किसने, IIT Jodhpur के साइंटिस्ट ने जो है इस डिवाइस को डेवलप किया है। कुछ और IIT से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात करते हैं। देखिए IIT Madras ने अभी जनरेट किया था हाइड्रोजन, और किससे जनरेट किया था उन्होंने हाइड्रोजन, सी वाटर से, सोलर एनर्जी का यूज़ करके। इसके अलावा फ्रेंड्स IIT Guwahati के रिसर्चर्स ने डेवलप किया था AI based model, और किस लिए डेवलप किया गया था ये, नी एक्सरे के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन याद रखेंगे, IIT Kanpur की बात करती हैं तो उन्होंने सक्सेसफुली कंडक्ट किया था flight for cloud seeding. Next friends IIT Madras ने एक 3D paper based portable device launch की थी जो कि 30 सेकेंड में दूध में जो मिलावट होती है उसका पता लगा सकता है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने जो परम कामरूप सुपर कंप्यूटर है इस फैसिलिटी को इनॉग्रेट किया कहाँ पे, IIT Guwahati में। नेक्स्ट न्यूज़ ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, IIT Madras ने एक रोबोट डेवलप किया था जो कि सेप्टिक टैंक्स को क्लीन करेगा, ह्यूमंस की इसमें ज़रूरत नहीं होगी, और इसे नाम क्या दिया था, होमोसैप इसे नाम दिया। तो ये हमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ याद रखनी है फ्रेंड्स IIT से रिलेटेड।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, N Valarmathi passed away recently, who was she? बात करें फ्रेंड्स एन वलारमथी जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थी? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर है voice behind ISRO mission launch. ISRO के मिशन जो भी लॉन्च होते थे उनके पीछे की जो आवाज़ थी वो थी एन वलारमथी। इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। ISRO scientist N Valarmathi, the voice behind the National Space Agency rocket launch countdowns, जो काउंटडाउन होता था जो वॉइस थी वो इनकी थी, इनका भी हाल ही में निधन हुआ। सतीश धवन स्पेस सेंटर में जो रेंज ऑपरेशन प्रोग्राम है उसका ये पार्ट थी, जहां सभी लॉन्च पर जो काउंटडाउन होता था ना 3 2 1 इस तरीके से उल्टा जो काउंटडाउन होता था ये उसको अनाउंस करती थी। तो अभी हाल ही में जो है फ्रेंड्स इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Minister of State of Science and Technology Doctor Jitendra Singh has inaugurated the S20 conference under the aegis of G20 in which state? तो S20 जो सम्मेलन है सबसे पहले याद रखेंगे इसका उद्घाटन किया जितेंद्र सिंह ने। किस स्टेट में किया इसका उद्घाटन? तो ये भी याद रखेंगे फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में। इस सम्मेलन में जो है इस कॉन्फ्रेंस में कुछ टॉपिक्स को कवर किया गया, जैसे clean energy for green and future या universal holistic health science for society and culture and role of media in science and culture. Science and culture में मीडिया का क्या रोल है देखिए, हरित भविष्य के लिए स्वच्छ ऊर्जा, इन सभी टॉपिक्स को कवर किया गया। और इसकी थीम क्या रही थी याद रखेंगे डिसरप्टिव साइंस, जिसका मतलब क्या है ट्रांसफॉर्मेटिव साइंस, ये इसकी रही थी थीम। कुछ और G20 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात कर लेते हैं। तो देखिए G20 one health workshop अभी रिसेंट कहाँ पे हुई है? बेंगलुरु कर्नाटका में। Second G20 chief scientific advisers की मीटिंग हुई गांधीनगर गुजरात में। B20 summit जो था ये हुआ था फ्रेंड्स न्यू दिल्ली में। Fourth G20 culture working group की मीटिंग कहाँ पे हुई थी? वाराणसी उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched the Sabal scheme. Sabal की फुल फॉर्म याद रखेंगे, मुख्यमंत्री sporting abilities rebuilding aspirations and livelihood scheme. तो जो सबल योजना है ये शुरू की है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। साइमल्टेनियसली इसी के साथ हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने ऑल्सो अभ्यास हिमाचल और शिक्षक सहायता जो चैटबॉट है इसे लॉन्च किया। ये चैटबॉट जो है इनेबल करेगा कि स्टूडेंट्स अपने मोबाइल फ़ोन से किसी भी लोकेशन से जो भी देखिए कन्वीनियंट तरीके से अपने लेसन्स को रिवाइज़ कर पाएंगे इन चैटबॉट के थ्रू बहुत ही आसान तरीके से। तो ये भी इसी के साथ साथ चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किए हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं फ्रेंड्स, कैपिटल है शिमला और धर्मशाला, गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ला और चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। राज्यसभा सीटें हैं 3, लोकसभा सीटें हैं 4 और असेंबली सीटें यहाँ पे 68। नेशनल पार्क में है Great Himalayan, Pin Valley, Indar Kila, Kheerganga and Simbalbara national park. अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की। तो देखिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो है अभी ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी जो था इसे फॉर्मुलेट किया था। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश की सरकार ने संजीवनी नाम से एक प्रोजेक्ट जो है शुरू किया था। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिम डेटा पोर्टल को लॉन्च किया। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने फ्रेंच एजेंसी के साथ में MOU sign किया ताकि वहाँ पे जो ड्रिंकिंग वाटर है, जो सैनिटेशन है, उसे इम्प्रूव किया जा सके। हिमाचल ने टारगेट रखा है कि वो पहला ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगा, कब तक? 2025 तक। हिमाचल प्रदेश का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ पर ओपन किया गया है? मंडी डिस्ट्रिक्ट में। सो ये हमें याद रखनी है फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड न्यूज़। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which state government will introduce a bill in the state assembly in December to ban polygamy. कौन सी राज्य सरकार बहुविवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए दिसंबर में राज्य विधानसभा में एक विधेयक पेश करेगी? तो अभी ये विधेयक कौन सी सरकार पेश करेगी? Right answer is Assam government. Polygamy मतलब क्या होता है? बहुविवाह जो है मतलब एक से ज़्यादा पर्सन से आप जब शादी करते हैं, जो विवाह करते हैं, उसकी प्रथा को कहते हैं पॉलीगैमी या बहुविवाह। उसी को ही ख़त्म करने के लिए या उसी को बैन करने के लिए ही ये जो बिल है वो इंट्रोड्यूस करेगी असम गवर्नमेंट। असम की कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर है हिमंता विश्व शर्मा और गवर्नर है यहाँ पे गुलाब चंद कटारिया। असम से बात करें तो असम की सरकार ने जो है अभी मिशन लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट को लॉन्च किया था। एक साथ एक ही सिंगल वेन्यू पे सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट बिहू परफॉर्मेंस देकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। नेक्स्ट याद रखेंगे असम सरकार ने ऑर्गेनाइज़ किया था खेल महारण को। आगे बढ़ते हैं, Haryana chief minister Manohar Lal Khattar announced that every dash will be a car free day in Karnal. Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने घोषणा की कि करनाल में प्रत्येक कौन सा दिन होगा वो ऐसा जो कि कार मुक्त दिन होगा। कौन से दिन को कहा है? तो ट्यूसडे। हर एक वीक में जब ट्यूसडे आएगा, मंगलवार आएगा, तो वो कैसा दिन होगा? यहाँ पे कार फ्री डे होगा। या ऐसा भी पूछ सकते हैं कि इसकी अनाउंसमेंट किसके द्वारा की गई? हरियाणा के चीफ मिनिस्टर के द्वारा।
तो एक तरीके से ड्रग फ्री लिविंग के बारे में अवेयरनेस बढ़ाने और एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी को प्रमोट करना, यही इसका मेन उद्देश्य है जिसको लेके किया गया है। इस इनिशिएटिव के तहत ट्यूसडे को जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे वो बाइसिकल पर जो है वो ट्रैवल करेंगे। मतलब कार फ्री डे होगा तो कार बिल्कुल नहीं चलेगी ट्यूसडे के दिन। ये करनाल डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है, ताकि इन्वायरमेंट को भी हम थोड़ा प्रोटेक्ट कर सकें। बात करते हैं फ्रेंड्स हरियाणा की। तो हरियाणा सरकार ने देखिए अभी वेस्ट कलेक्शन के बारे में अवेयरनेस के लिए कैंपेन शुरू किया था। हरियाणा सरकार ने कहा था कि अब वहाँ पे रेस्टोरेंट 24/7 ओपन रह सकते हैं, ये उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी थी। हरियाणा सरकार ने जो पद्म अवार्डीज़ उनके स्टेट से देखिए विनर्स रहे उनको 10,000 जो है मंथली पेंशन की अनाउंसमेंट करी। हरियाणा सरकार ने ही integrated water resource action plan जो है इसे लॉन्च किया। हरियाणा पहला स्टेट बना जहां पे Railway नेटवर्क 100% कैसा हो गया है, इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। नेक्स्ट याद रखिएगा, नॉर्थ इंडिया का जो पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट है इसे हरियाणा के गोरखपुर शहर में जो है इसको जो है लगाया जाएगा। हरियाणा सरकार ने जो है गुड गवर्नेंस, हरियाणा सरकार ने लॉन्च किए थे अवार्ड जो कि प्रमोट करेंगे किसे, गुड गवर्नेंस को। नेक्स्ट याद रखेंगे फ्रेंड्स, हरियाणा सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम को स्टार्ट किया था। हरियाणा सरकार ने ही वर्ल्ड की लार्जेस्ट जंगल सफारी पार्क जो है इसे डेवलप किया। तो ये हमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ याद रखनी है हरियाणा से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं, which bank has recently introduced interoperability of the UPI in digital rupee also known as central bank digital currency. तो हाल ही में किस बैंक ने डिजिटल रुपए में यूपीआई की इंटरऑपरेबिलिटी शुरू की जिसे सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी भी कहा जाता है? तो ये अभी इंट्रोड्यूस किसने किया है? SBI, State Bank of India ने। ये जो नया ई रुपी SBI application है ये अलाउ करेगा SBI CBDC जो यूज़र्स हैं उनको ईजिली वो मर्चेंट UPI QR code से ईजिली स्कैन करके वो ईजिली अपने ट्रांजेक्शन को क्विक और सिक्योर बना सकेंगे, तो उसकी अनुमति देगा। SBI की बात करें तो इसकी स्थापना हुई 1 जुलाई 1955 को। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में और चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा। अगला question, who has been appointed as the additional director general of the military nursing service? सैन्य नर्सिंग सेवा के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन अपॉइंट हुई है यहाँ पे? सही आंसर होगा डिलोस फ्लोरा, इन्हें अपॉइंट किया है एडिशनल डायरेक्टर जनरल पद पे। ये देखिए मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में कमीशन कब हुई थी? 1985 में, और उन्होंने 1986 में command hospital air force service में जो है अपना मिडवाइफरी जो ट्रेनिंग है वो कंप्लीट किया था। सो इस फील्ड में कब आई थी? 1985 में। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded the diabetologist of the year award 2023? तो किसे डायबिटोलॉजिस्ट ऑफ the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये अवार्ड किसे मिला है? डॉक्टर नवनीत अग्रवाल को जो है ये अवार्ड मिला है। ये अवार्ड उन्हें क्यों मिला है? देखिए, for his exceptional medical service and dedication to the cause of improving the life of people with diabetes. तो डायबिटीज़ से जो लोग पीड़ित हैं, देखिए उन लोगों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए जो उनका एक्सेप्शनल
वर्क रहा है उसी के लिए उनको ये जो ऑनर है वो दिया गया। बात करें कुछ और रिसेंट अवार्ड्स की तो देखिए अभी top central banker globally US based global finance magazine के द्वारा टॉप सेंट्रल बैंकर का जो ऑनर है वो किसे दिया गया है? आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास को। Emerging entrepreneur of the year award किसे मिला? मनोज बुवना को। रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला ऑन्कोलॉजिस्ट डॉक्टर आर रवि कनन को। Doctor VG Patel memorial award से सम्मानित किया गया सत्यजीत मजूमदार को। मिस अर्थ इंडिया 2023 का क्राउन किसने पहना? प्रियन सेन ने। अगला क्वेश्चन है, fire on the Ganges book is authored by dash. Fire in the Ganges ये जो बुक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसकी ऑथर कौन है? राधिका इयंगर, ये जो है फ्रेंड्स इसकी ऑथर हैं। इसी के साथ बात करते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट बुक्स की। तो चलिए यहाँ से हम अपनी बुक्स को रिवाइज कर लेते हैं कुछ। The life vision and songs of Kabir, ये बुक किसने लिखी? विपुल रिखी ने। Through the broken glass and autobiography, ये बुक लिखी है TN Seshan ने। कलर्स ऑफ डिवोशन, ये बुक लिखी है अनीता भारत शाह ने। Maya Modi Azad, Dalit politics in the time of Hindutva, इस बुक के ऑथर हैं Sudha Pai and Sajjan Kumar. The Yoga Sutra for children, इसके ऑथर कौन है? Rupa Pai. Master residential real estate, ये बुक किसने लिखी है? अश्विंदर सिंह ने। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे कंप्लीट होते हैं आज के current affairs के क्वेश्चंस। अब बात करते हैं स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, which is the longest river in the North America? उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यहाँ बात हो रही है नॉर्थ अमेरिका की, यहाँ की सबसे लंबी नदी कौन सी है? मिसौरी रिवर। ठीक है, याद रखेंगे मिसौरी रिवर है यहाँ की सबसे लंबी river. Next question, what is the name of the oldest star in the universe? ब्रह्मांड के सबसे पुराने तारे का नाम क्या है? तो जो सबसे ओल्डेस्ट स्टार है फ्रेंड्स उसका नाम क्या है? मेथुसेला। करंटली ये 13.82 बिलियन ईयर्स जो है ओल्ड है।
Next, which among the following is not a layer of atmosphere. अब यहाँ ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताना है कि कौन सी वायुमंडल की परत नहीं है। देखिए हमारे एटमॉस्फेयर की जो है वो 5 लेयर्स हैं, 5 लेयर में उसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहले बात करें तो ट्रोपोस्फेयर आता है, फिर आता है स्ट्रेटोस्फेयर, फिर आपका आता है मीजोस्फेयर, then ionosphere या फिर इसको थर्मोस्फेयर भी आप कह सकते हैं। उसके बाद आती है पांचवी लेयर एक्सोस्फेयर की। तो अगर हम इसमें से बात करें ऑप्शन में तो बी लिथोस्फेयर जो है ये पार्ट नहीं है जो है एटमॉस्फेयर की लेयर का। अगला क्वेश्चन देखिए, who among the following is the leading producer of the milk in the world. कौन देखिए विश्व में दूध का अग्रणी उत्पादक है? तो मिल्क का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? इंडिया में होता है। Next question, the term blood moon is used to refer to dash. Blood moon जो शब्द है इसका प्रयोग किसको संदर्भित करने के लिए किया जाता है? सही आंसर ल्यूनर इक्लिप्स। जब टोटल ल्यूनर इक्लिप्स होता है तो उसको ब्लड मून भी कहते हैं, because ये रेडिश टाइप का उस टाइम पे दिखता है, देखिए, तो इसको ब्लड मून कह देते हैं। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं सभी क्वेश्चंस। अब बात करते हैं रिवीजन की। कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से। Which countries military force जिसने अनवील किया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट जिसका नाम है वालकरी, तो इसे अनवील किया है किसने? यूएसए की मिलिट्री फोर्स ने। ऑपरेशन मुस्कान जो भी हाल ही में न्यूज़ में रहा, ये कौन से शहर में लागू किया गया था? तो इसे लागू किया गया था मुंबई में। नेक्स्ट है second edition of the naval commanders conference, ये कौन से शहर में शुरू हुई? तो ये मीटिंग शुरू हुई कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, और एडिशन भी याद रखेंगे सेकंड। अगला है what is the name given to India's first AI powered anti drone system, तो इसे नाम क्या दिया गया है? Indrajaal. Next, who has been ranked as a top central banker globally, तो अभी हमने देखिए इसको रिवाइज भी किया, RBI governor Shaktikanta Das. Who has been appointed as a chairman of the Film and Television Institute of India Pune, तो FTII Pune के अध्यक्ष के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? आर माधवन को। नेक्स्ट है who has been appointed and chairperson of the NASSCOM, तो नैसकॉम के अध्यक्ष कौन अपॉइंट हुए? Rajesh Nambiar. Who has been appointed as a secretary of the Ministry of Civil Aviation, नागरिक उड्डयन मंत्रालय के सचिव कौन अपॉइंट हुए हैं? वुमलुंगवंग वुअलनाम। तो यहाँ फ्रेंड्स क्वेश्चंस हो गए हैं कंप्लीट। कल आप लोगों से हमने तो क्वेश्चन पूछा था, हल्दी घाटी का जो युद्ध था फ्रेंड्स 1576 में लड़ा गया था और ये था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच, जिसमें कौन जीते थे? अकबर। सेकंड था जो बैटल ऑफ चौसा था, ये 1539 में लड़ा था और ये शेरशाह और हुमायूं के बीच लड़ा गया था, जिसमें विन किसकी हुई थी या कौन जीता था? शेरशाह। ठीक है, तो आपने फ्रेंड्स बिल्कुल सभी ने सही आंसर बताई हैं। सो आज ही हमारे कमेंट किसके हैं?
Bhupati Nayak and Neha Agarwal. So thank you both of you और इन सभी को thank you friends. आप सभी जो आंसर करते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है। आज के देख लेते हैं टेस्ट का पहला क्वेश्चन क्या है। What is the smallest country in the world? आप सभी जानते ज़रूर होंगे विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है। और दूसरा क्वेश्चन है what is the longest international border? सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा कहाँ है? तो आप सभी इनके क्वेश्चन के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ फ्रेंड्स daily current affairs का सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारा ये सेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे इंपॉर्टेंट क्लास में फिर आप लोगों से मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.